जो बाकी समुदाय, बाकी जो रिलीजन्स हैं, चाहे हिंदूज हैं, जैन हैं, बुद्ध हैं, सिख हैं, उन सबको तो मैं मानती हूँ, ठीक है, they were religions born in India, इसलिए।
नहीं, आंकड़े आंकड़े
पर पारसी और अगर आप पारसी और ईसाइयों को ला सकते हैं, उन वो जो रिलीजन्स है, they were not born in India, तो अगर आप पारसी और ईसाइयों को ला सकते हैं तो मुसलमानों को क्यों नहीं?
देखिए, मुस्लिम आबादी के लिए ही वो हिस्सा आज भारत का भाग नहीं है, वो भूमि इसीलिए दे दी गई थी।
हम्म।
फिर तो हर देश से अव्यवस्था से जो आना चाहिए, इसके लिए भारत के दरवाजे खोल लो। भारत कहां बचता है? अखंड भारत के जो लोग हिस्सा थे और जिन पर धार्मिक प्रताड़ना हुई है, उसको शरण देना मैं मानता हूं हमारी नैतिक जिम्मेदारी है और हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी।
हम्म। जो
और, और स्मिता जी, आप आंकड़े की गहराई में जाइए। जब विभाजन हुआ तब पाकिस्तान में तेईस प्रतिशत हिंदू थे, हिंदू और सिख थे।
हम्म।
आज तीन पॉइंट सात प्रतिशत बच गए। कहां गए सारे? इतने सारे तो यहां आए नहीं।
धर्म परिवर्तन,
धर्म परिवर्तन हुआ, अपमानित किया गया, दोयम दर्जे के नागरिक के नाते इनको रखा गया। कहां जाएंगे ये लोग? क्या देश इसका विचार नहीं करेगा? देश की पार्लियामेंट इसका विचार नहीं करेगी? देश की पॉलिटिकल पार्टियों ने इनका विचार नहीं करना चाहिए?
इसमें अहमदी हैं, बलोच भी है।
मैं बांग्लादेश, मैं बांग्लादेश की बात करता हूं।
जी।
उन्नीस सौ इक्यावन में हिंदुओं का प्रतिशत बाईस प्रतिशत था। मैं इक्यावन की बात कर रहा हूं, बांग्लादेश की इक्यावन के आंकड़े ऊपर हमारे पास है। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में वो दस प्रतिशत रह गए। कहां गए वो लोग? अफगानिस्तान उन्नीस सौ बयानवे के पूर्व, मैं बयानवे के आंकड़े मेरे पास उपलब्ध, लगभग लगभग दो लाख सिख और हिंदू थे और आज करीब करीब पांच सौ बच गए। क्या इन लोगों को अपनी बिलीफ से जीने का अधिकार नहीं है? वो जब भारत एक था तब हमारे ही थे, हमारे ही भाई है, हमारी ही बहन है, हमारी ही माता है। अगर यही थियोरी को आप अपना लो तो पार्टीशन के बाद इतने सारे शरणार्थियों को क्यों लिया?
हम्म।
उसका भी तर्क नहीं है फिर तो।
तो वही मैं पूछूंगी कि आपने कहा कि धर्म के आधार पर दूसरा मुल्क बना, पर वहां पर शिया और अहमदी, बलोच, ये भी तो प्रताड़ित है वहां पर।
देखिए, वो प्रताड़ना आंकड़ों के आधार पर इतनी सिद्ध नहीं की जाती और पूरी दुनिया में ये सारा ब्लॉक मुस्लिम ब्लॉक माना जाता है।
हम्म।
आप मेरी बात समझ कर चलिए। और सिया अहमदिया वो तो छोड़िए, मुसलमान को भी अधिकार है यहाँ एप्लीकेशन करने का। हमारे संविधान ने रास्ता खोला है, वो एप्लीकेशन कर कर ना ना ना, रेफ्यूजी के तौर पर नहीं, नागरिकता लेने के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
रेफ्यूजी के तौर पर। हाँ।
भारत सरकार इनकी भारत की सुरक्षा और भारत की बाकी सारी चीजों को देखते हुए उसका निर्णय करेगी।
अच्छा, तो एक काउंसिल या कुछ।
रास्ता किसी के लिए बंद नहीं है।
अच्छा।
ये स्पेशल एक्ट इसलिए बनाया है कि ये किसी भी वैध डॉक्यूमेंट के बगैर शरण में आए हैं, बॉर्डर क्रॉस कर कर आ गए हैं।
हम्म। तो अब आपने पोर्टल भी आ, खोल दिया है, उसमें वो सारे डिटेल्स करेंगे। वो पोर्टल सुरक्षित है और अगर किसी के पास दस्तावेज नहीं है तो क्या अब वो ना नागरिक है, ना माइग्रेंट है, ना रेफ्यूजी है, क्या बन जाते हैं?
देखिए, मैं आपको बताता हूं, जिनके पास दस्तावेज नहीं है इसका रास्ता हम बाद में ढूंढेंगे, परंतु जिनके पास दस्तावेज है वो मेरे एक रफ अंदाज से पचासी प्रतिशत से ज्यादा है।
हम्म। और कितनी देर लगेगी आ, क्योंकि उन्हें एक ओथ भी लेना पड़ेगा। आ, वो सब।
हमने कोई समय मर्यादा नहीं रखी है,
अच्छा।
आराम से सब लोग एप्लीकेशन करें। मैं सबको अपील करता हूं, आप आराम से करिए। ये एप्लीकेशन देश की सभी भाषाओं में है, आपकी भाषा में आप डाउनलोड कर सकते हो, एप्लीकेशन कर सकते हो और आपकी समय की अनुकूलता से भारत सरकार आपको इंटरव्यू के लिए बुलाएगी और डॉक्यूमेंट की ऑडिट के लिए बुलाएगी,
और वो फेस टू फेस इंटरव्यू होगा या फिर फेस टू फेस होगा?
या फेस टू फेस होगा, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर आना पड़ेगा।
और अगर वो सेकंड जनरेशन रेफ्यूजीज है, मतलब अगर उनके बच्चे हो गए हिंदुस्तान में, तो।
15 अगस्त दो हजार उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 31 दिसंबर 2014 तक जो भी आए हैं वो और उनके बच्चों का भारत में स्वागत है।
हम्म।